नमस्कार सभी साथियों को, स्वागत है आपका फिर से एक नई अपडेट पर। तो साथियों, जैसा आप सभी को पता है कि मेल फीमेल रिजल्ट को लेकर जो है बहुत ही गहमा गहमी चल रही है। कहीं ना कहीं से दोस्तों स्टूडेंट्स प्रयास कर रहे हैं अपने अपने तरीके से कि रिजल्ट जो है जल्दी से जल्दी आ जाए और जो है आप सभी की ज्वाइनिंग हो जाए। तो दोस्तों उसी के रिगार्डिंग जो है आज कुछ मेल एंड फीमेल कैंडिडेट जो थे वो भिवानी में गए होते दोस्तों। भिवानी में दोस्तों हरियाणा युवा आयोग के अध्यक्ष हैं मुकेश गौड़ जी, हरियाणा युवा आयोग के अध्यक्ष, उनके पास दोस्तों स्टूडेंट्स गए थे। मेनली दोस्तों आज जो है तीन डिमांड लेके गए थे स्टूडेंट्स उनके पास। एक तो दोस्तों चेयरमैन सर से कॉल करवानी मुकेश गौड़ जी के थ्रू, चेयरमैन सर के पास फोन कॉल करवानी। दूसरा दोस्तों एजी साहब के पास भी जो है वहां पर कॉल करवानी थी उनको कि हमारे सामने एजी साहब से बात हो, चेयरमैन साहब से बात हो। तीसरा दोस्तों सीएम से जो 12 तारीख को रैली है रोहतक में सीएम की, कबीर जयंती, तो उस पर जो है सीएम साहब से मुलाकात, तो, तो वहां पर दोस्तों मुकेश गौड़ जी मिले उनसे, बहुत अच्छे तरीके से बात हुई। उन्होंने दोस्तों सबसे पहले जो है चेयरमैन साहब से बात की उन स्टूडेंट्स के सामने। प्रवीण और गए थे, प्रवीण जो है और भी लड़कियां भी गई थी, किरण भी गई थी हिसार से, तो उन सब ने जो है चेयरमैन साहब से बात की। मुकेश गौड़ ने चेयरमैन साहब से बात करते ही सीधा उन्होंने कहा कि मेरे पास जो है ये कुछ लड़के और कुछ लड़कियां आई हुई हैं Maleconstableresult के रिगार्डिंग। तो दोस्तों सबसे पहले बात हुई फीमेल कांस्टेबल को लेकर कि फीमेल कांस्टेबल और मेल कांस्टेबल को लेकर क्या प्रोसेस चल रहा है आपका रिजल्ट को लेकर। उन्होंने सीधा सवाल किया hssc चेयरमैन के साथ। सबसे पहले तो उन्होंने स्पीकर ऑन कर रखा था और सभी बातें सुन रही थी सभी को, फिर बाद में जो है स्पीकर ऑफ कर दिया था। तो चेयरमैन साहब ने दोस्तों फीमेल कांस्टेबल के रिगार्डिंग जो है बात हुई, तो फीमेल कांस्टेबल का चेयरमैन साहब ने कहा कि हम इस पे काम कर रहे हैं, हम सोच रहे हैं कि 6 जुलाई को जो है फीमेल कांस्टेबल का रिजल्ट फाइनल कर दें ताकि सारी कोर्ट में जो भी सुनवाई है पेंडिंग वो पूरी हो जाए और 6 जुलाई को फैसला आ जाए रिजल्ट को लेकर, फीमेल कांस्टेबल को लेकर। ये दोस्तों फीमेल कांस्टेबल को लेकर बात की है रिजल्ट को। तो दोस्तों फिर आ चुकी है बात मेल कांस्टेबल की। फिर उन्होंने मेल कांस्टेबल के बारे में दोस्तों जहाँ तक है वो बात इतनी नहीं की, लेकिन यहाँ तक मानना है स्टूडेंट्स का कहना है कि 15, 16, 17, ध्यान से सुनो, 15, 16, 17 जून के पास आपका रिजल्ट आ सकता है मेल कांस्टेबल का। फीमेल कांस्टेबल का तो चेयरमैन साहब ने बता दिया कि कोर्ट के थ्रू ही आएगा 6 जुलाई को जो हियरिंग है। मेल कांस्टेबल का दोस्तों उन्होंने ये नहीं कहा हम कोर्ट के थ्रू मेल कांस्टेबल का करेंगे, वो रिजल्ट पे काम कर रहा है। कयास लगाए जा रहे हैं 15, 16, 17 जून के रिजल्ट आ सकता है या फिर जून के अंदर ही रिजल्ट जो है जारी हो सकता है। ये कंफर्म नहीं है, लेकिन जो स्टूडेंट गए थे उन्होंने कहा है कि ये पंद्रह सोलह सत्रह के आसपास आपका रिजल्ट आ जाएगा। तो दोस्तों फिर उन्होंने किया कॉल एजी साहब को। एजी साहब का दोस्तों फोन बंद था और hssc वकील, hssc का जो वकील है उनके तरफ से भी बात हुई दोस्तों। तो वहां पर भी वकील ने सारा प्रोसेस बता दिया कि हम कोर्ट में जो है कोर्ट पे मामला छोड़ दिया, कोर्ट ने हमको फटकार भी लगाई थी, तो हमने सब कुछ को है कोर्ट के ऊपर छोड़ दिया, कोर्ट ही जो है फाइनल करेगा। अब इसको हम जो है सारा कुछ हियरिंग पे छह जुलाई को वो पेश कर देंगे, सब कुछ जो है इसको केस को फारिग करवाने की करेंगे छह जुलाई को। तो दोस्तों यहाँ पर सारी डिटेल आपके सामने आ चुकी है। मुख्यमंत्री से दोस्तों मिलने का जो बारह तारीख को उन्होंने कहा है कि मैं आपको मिलवा दूंगा मुख्यमंत्री से, लेकिन सिर्फ दो तीन जनों को ही मैं मिलवा पाऊंगा, वहां पर ज्यादा लड़के लड़कियां आने की जरूरत नहीं है, मेल कांस्टेबल और फीमेल कांस्टेबल के लिए मिलवा दूंगा सबको। तो दोस्तों ये भिवानी की अपडेट थी, भिवानी गए थे, सब कुछ आपके सामने है। फिलहाल भिवानी से यही डिसीजन निकल के आया कि मेल कांस्टेबल का रिजल्ट आपका जून में आ सकता है, फीमेल कांस्टेबल का रिजल्ट कोर्ट के थ्रू आएगा। अभी तक की यही अपडेट जो दोस्तों सामने आ रही है। और कोई भी दोस्तों आपके डाउट हो तो वीडियो के नीचे कमेंट जरूर करें। आज के लिए इस वीडियो में इतना ही, thank you.